आज मैं आपके सामने maths का एक क्वेश्चन लेकर आई क्वेश्चन क्या बोला? findthevalueofx और यहाँ पर दिया है टू का पावर x equal to three का पावर x plus one. तो चलिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पावर लगे हुए हैं, तो यहाँ पे पावर एंड एक्सपोनेंट के कुछ फॉर्मूले यूज होंगे। तो हमारा क्वेश्चन क्या है? हमारा क्वेश्चन है टू का पावर x equal to three का पावर x plus one. तो यहाँ पर जो है आपका पावर एंड एक्सपोनेंट का फॉर्मूला यूज होगा। क्या यूज होगा? अगर x का पावर m plus n है तो ये बराबर होता है x का पावर m into x का पावर n। तो ये वाला फॉर्मूला इसमें यूज होगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा? टू का पावर x equal to ये हो जाएगा थ्री का पावर x into three का पावर वन, और क्या हो जाएगा थ्री का पावर x into और ये थ्री का पावर वन क्या होगा? थ्री के बराबर होगा। तो हमारे पास क्या आया यहाँ पर? टू का पावर x equal to three का पावर x into three, ये आया हमारे पास। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पर जो पावर x वाला जो टर्म है ना, यहाँ पे पावर x वाला टर्म क्या है, देखिए ये है और ये है, तो इनको एक साथ करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, थ्री का पावर x हम इधर शिफ्ट कर देंगे। तो ये क्या हो जाएगा, टू का पावर x, क्योंकि थ्री का पावर x into में है, एल एच एस साइड में आएगा, तो ये क्या हो जाएगा, डिवाइड में चला जाएगा, इक्वल टू ये जो थ्री है ये यहीं पर रहेगा। अब इसके आगे देखिए क्या हम करेंगे, यहाँ पर आप यहाँ देख सकते हैं कि इसका भी पावर x है, इसका भी पावर x है, तो यहाँ पे पावर एंड एक्सपोनेंट का फॉर्मूला यूज होगा कि अगर x अपॉन वाई है और x का पावर m है और y का पावर भी m है, पावर सेम है यहाँ पर, तो ये क्या हो जाएगा, x upon y whole bracket यहाँ पर सिंगल पावर m लग जाएगा। तो यहाँ पर ये टू और ये थ्री जो है, ये टू अपॉन थ्री यहाँ पे लिखिए होल ब्रैकेट, और ये जो पावर x है यहाँ पे होल ब्रैकेट के बाहर लग जाएगा, इक्वल टू ये क्या है, थ्री है, ठीक है। अब हम पेज ऊपर करते हैं तो हमारे पास क्या आया, टू अपॉन थ्री का whole bracket power x equal to three, तो इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं। अब हमें x की वैल्यू चाहिए, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, taking log on both sides in equation first, ठीक है। तो इक्वेशन फर्स्ट में हम क्या करेंगे, लॉग लगाएंगे। तो पहले लिखिए इक्वेशन फर्स्ट क्या है, two upon three whole bracket power x equal to क्या है, थ्री है, हमें लॉग लगाना है तो यहाँ पर लॉग लगाइए। इस तरीके से हमने लॉग लगा दिया, पेज हम ऊपर करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर लॉग लगाया है तो लॉग के कुछ फॉर्मूले यूज होंगे इसमें। देखिए क्या क्या यूज होगा कि अगर लॉग ए का पावर x है तो ये बराबर होता है x log a, यानी कि ये जो x है ना ये इधर शिफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ये जो x है ना ये किधर शिफ्ट हो जाएगा, ये इधर शिफ्ट हो जाएगा। तो ये फॉर्मूले के हिसाब से क्या हो जाएगा, x log two upon three हो जाएगा, इक्वल टू ये क्या है, लॉग थ्री है, ठीक है। ये हो गया। अब हम पेज ऊपर करते हैं, ये आया हमारे पास, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास x है। अब देखिए यहाँ पर आपका फॉर्मूला यूज होगा इसमें, इसमें फॉर्मूला आपका क्या यूज होगा मैं बता दूं यहाँ पर कि अगर लॉग ए अपॉन बी है तो ये बराबर होता है log a minus log b, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्मूला इसमें लगाइए तो ये ब्रैकेट लगाइए तो ये हो जाएगा लॉग, लॉग यहाँ पर ये क्या है हमारा, <coughs> यहाँ पर हमारा ये ए है और ये बी है, तो ये हो जाएगा लॉग टू माइनस लॉग थ्री, ये हो गया इक्वल टू ये क्या है लॉग थ्री है, ये हो गया हमारे पास। पेज हम ऊपर करते हैं, ये आया हमारे पास। अब देखिए इसके आगे हमें क्या करना, हमें x की वैल्यू चाहिए, तो ये जो पोर्शन है इसके साथ इंटू में है तो x की वैल्यू क्या होगी लॉग थ्री अपॉन ये पूरा टर्म इधर शिफ्ट कर देंगे तो ये इसके डिवाइड में आ जाएगा, लॉग टू माइनस लॉग थ्री जो है ये डिवाइड में आ जाएगा। तो हमारे पास यहाँ पर x की जो वैल्यू है वो ये है, ठीक है। आप चाहें तो यहाँ पे लॉग टू और थ्री की वैल्यू करके सॉल्व भी कर सकते हैं, अदरवाइज ये भी आपका आंसर सही माना जाएगा। तो मुझे उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा।